RPS ज्योतिष में आपका स्वागत है। मैं हूँ अंजलि, मेरे साथ मौजूद हैं।
जानते हैं आज का राशिफल व पंचांग। मैं हूँ आपके साथ लक्ष्मी नौटियाल। सबसे पहले जानते हैं आज का पंचांग। विक्रम संवत बीस सौ उनासी, राक्षस शक संवत उन्नीस सौ चौवालीस, शुभकृत पौष शुक्ल पक्ष दशमी तिथि सात ग्यारह पीएम तक, तत्पश्चात एकादशी तिथि प्रारंभ हो जाएँगी। सूर्योदय सुबह सात चौदह पर होगा, सूर्यास्त शाम पाँच पैंतीस पर होगा। नक्षत्र अश्वनी बारह अड़तालीस पीएम तक, तत्पश्चात भरणी नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगा। योग शिव दो जनवरी को सात पच्चीस एएम तक, तत्पश्चात सिद्ध योग प्रारंभ हो जाएगा। सूर्य धनु राशि में विराजमान रहेंगे, चंद्रमेश में विराजमान रहेंगे। शुभ समय ब्रह्म मुहूर्त पाँच पच्चीस एएम से छः उन्नीस एएम, प्रातः संध्या पाँच बावन एएम से सात चौदह एएम, अभिजीत मुहूर्त बारह चार पीएम से बारह पैंतालीस पीएम। इस समय कोई भी शुभ कार्य प्रारंभ करेंगे वह निर्विघ्न संपन्न होगा। अशुभ समय राहुकाल चार अठारह पीएम से पाँच पैंतीस पीएम। इस समय कोई भी शुभ कार्य प्रारंभ करेंगे तो आपके कार्य में दिक्कतें और कठिनाइयां आ सकती हैं। हो सकता है आपका कार्य सफल ना हो, इसलिए इस समय को टालें, शुभ समय का इंतजार करें। जानते हैं आज का संपूर्ण राशिफल। मेष, आज का दिन आपके लिए विशेष महत्वपूर्ण है। काफी समय से रुके हुए कार्य पूर्ण होते दिखेंगे। क्रोध पर नियंत्रण रखें, लंबी यात्रा से परहेज करें, पड़ोसी से विवाद हो सकता है। वृष, आज प्रत्येक कार्य सोच समझकर करें, जल्दबाजी हानिकारक हो सकती है। धार्मिक कार्यों में धन खर्च हो सकता है। अपने निजी कार्यों में तत्परता दिखाएं, सफलता सुनिश्चित है। मिथुन, आज समय की स्थिति बहुत अनुकूल नहीं दिख रही है। प्रत्येक कार्य पूर्व सावधानी और होशो हवास के साथ में करें। किसी राजनीतिक व्यक्ति का शिकार हो सकते हैं, पूर्ण सतर्कता बरतें। कर्क, आज दोपहिया वाहन को सावधानी से प्रयोग करें। वाहन चलाते समय मोबाइल फोन का प्रयोग कम से कम मात्रा में करें, हो सके तो बिल्कुल ही ना करें। लंबी यात्रा के योग दिख रहे हैं। सिंह, आज का दिन आपके लिए महत्वपूर्ण कहा जा सकता है। सोचे हुए कार्यों में अधिक मात्रा में सफलता मिलेगी, बिगड़े हुए कार्य बनते हुए नजर आएँगे। वाहन खरीदना हितकर नहीं होगा। कन्या, आज आपके घर में मांगलिक कार्य हो सकते हैं। दौड़ भाग अधिक मात्रा में होगी। समय आपके हित में है। बिगड़े हुए कार्यों में सुधार शुरू हो सकता है। शिवजी की पूजा आराधना में रुचि रखें। तुला, आज आपको पारिवारिक कलह का सामना करना पड़ सकता है। क्रोध पर नियंत्रण रखें। सामंजस्य बनाए रखना लाभदायक साबित होगा। अधिक धन लगाकर कुछ खरीदना लाभदायक नहीं होगा। वृश्चिक, आज का दिन आपके लिए संघर्षमयी कहा जा सकता है। प्रत्येक कार्य सोच समझकर ही करें। लापरवाही और असावधानी का प्रयोग विशेष हानिकारक साबित हो सकता है। शिवजी की पूजा आराधना आपके लिए हितकारी होगी। धनु, आज किसी के बहकावे में आकर कहीं ज्यादा धन न लगाएँ। कोई बड़े धन की हानि हो सकती है। धार्मिक कार्यों में अपनी रुचि बढ़ा दें, ज्यादा अच्छा होगा। समय की स्थिति अनुकूल नहीं दिख रही है। मकर, आज लंबी यात्रा पूर्ण सावधानी के साथ में करें। किसी के बहकावे में आकर कोई अनैतिक कार्य न करें, जिससे आपको भविष्य में कोई बड़ी दिक्कत का सामना करना पड़े। हनुमान जी की पूजा आराधना आपके लिए हितकर होगी। कुंभ, आज पूरा दिन विवाद से बचने की आवश्यकता है। कुछ अनैतिक लोग विवाद पैदा कर सकते हैं। सावधानी बनाए रखें। दोपहिया वाहन पूर्ण सावधानी से प्रयोग करें, अच्छा होगा। मीन, आज धार्मिक कार्यों में आपकी रुचि रहेगी व धन खर्च होगा। लंबी यात्रा भी करनी पड़ सकती है। काफी समय से बिछड़े हुए खास लोगों से मुलाकात होने के योग दिख रहे हैं। ज्योतिष परामर्श के लिए संपर्क करें रघुनाथ प्रसाद शास्त्री से नौ चार पाँच तीन पाँच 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 एक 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 पर रात दस बजे से बारह बजे तक निशुल्क।
ज्योतिष परामर्श के लिए रघुनाथ प्रसाद शास्त्री जी से संपर्क करें। नौ चार पाँच तीन पाँच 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 एक एक एक। इस पर प्रत्येक दिन रात्रि 10 से 11 बजे तक। निःशुल्क।